Hello everyone, so good morning to all of you and welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम लोग ज्योग्राफी का एक टॉपिक करने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। सो हम लोग आज करेंगे विश्व के प्रमुख घास के मैदान यानी ग्रासलैंड्स ऑफ द वर्ल्ड। बिल्कुल, और इसको हम लोग जानेंगे ट्रिक की हेल्प से, बिकॉज थोड़े से ही है क्योंकि जो इम्पॉर्टेंट है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, बट हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो कौन सी कंट्री में है। तो आज आपका पूरी तरीके से कंफ्यूजन दूर होगा, बट उसके लिए आप लोगों को वीडियो कंप्लीट देखनी होगी, ठीक है। और पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी जाएगी। इस वीडियो का पीडीएफ भी मैं आपको शेयर कर दूंगी, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं जहाँ पे आपको सभी वीडियोस के पीडीएफ फाइल्स प्रोवाइड किए जाते हैं। इसके अलावा आप लोग मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, तो वहाँ पर भी अगर कोई नई अपडेट्स होती है तो वो मैं आप लोग शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन को। सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। देखो, जो हमारे घास के मैदान है या फॉरेस्ट है वो ऐसे एरिया में होते हैं जहाँ पर आपका बारिश होती है, ठीक है, क्योंकि बारिश होती है तो उसकी वजह से आपके जो पेड़ पौधे हैं वो ग्रो होते हैं। सो, देखो, जहाँ पर हैवी रेनफॉल होती है बहुत ज़्यादा, वहाँ पे तो फॉरेस्ट पाए जाते हैं, बिल्कुल घने घने जंगल होते हैं ना, तो वो ऐसे इलाकों में होते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। लाइक जैसे इक्वेटर के पास, इक्वेटर के पास काफ़ी बारिश होती है तो वहाँ पे फॉरेस्ट होते हैं ज़्यादातर। उसके बाद जब जहाँ मीडियम रेनफॉल होती है वहाँ पाए जाते हैं आपके घास के मैदान, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं ग्रासलैंड, ठीक है। और जहाँ पर बिल्कुल ही मतलब नाम मात्र की बारिश या होती नहीं है, ऐसे इलाके होते हैं आपके डेजर्ट, रेगिस्तानी वाले इलाके, ठीक है। इसके बाद घास के जो मैदान हैं यानी ग्रासलैंड है वो होते हैं दो टाइप के। एक होता है ट्रॉपिकल, जिसे हम बोलते हैं उष्ण कटिबंधीय, दूसरे होते हैं टेम्परेट, जिसे हम बोलते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय। तो इन दोनों को थोड़ा सा मैप पे देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग ट्रिक्स शुरू करेंगे। कोई भी देखो टॉपिक पढ़ा करो तो थोड़ी बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन भी उसकी जाना करो, ताकि अगर वहाँ से कुछ क्वेश्चन बन जाए तो आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये भाई हमारी आ गई छोटी सी प्यारी सी अर्थ आ गई, ठीक है। अर्थ के बीच में से कौन सी लाइन पास होती है, तो ये पास होती है इक्वेटर, ठीक है। इक्वेटर जिसे हम हिंदी में भूमध्य रेखा बोलते हैं या विषुवत रेखा भी बोलते हैं। इसके ऊपर होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो होता है 20 डिग्री पर, या आप इसको बोल सकते हैं 20.5 डिग्री पर होता है। और नीचे होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न साउथ में, ठीक है। ये होता है नॉर्थ में, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा।
उसके ऊपर आर्कटिक सर्कल होता है जो आपका 66.5 डिग्री पर होता है नॉर्थ में, और एंटार्क्टिक सर्कल जो होता है वो आपका साउथ में होता है, ठीक है। अब रीज़न की देखो, रीज़न की हम लोग बात कर रहे थे ना, जो ट्रॉपिकल जोन और टेम्परेट जोन कौन सा होगा। इक्वेटर के पास वाला देखो जो जोन होता है इसको हम लोग बोलते हैं ट्रॉपिकल जोन, क्योंकि यहाँ पे बारिश होती है तो उष्ण कटिबंधीय वाले जो घास के मैदान होते हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके ऊपर वाला जो पोर्शन होता है ये वाला पोर्शन, ठीक है, और यहाँ पे ये पोर्शन, यानी अगर हम कर्क रेखा से और मकर रेखा से थोड़ा सा ऊपर नीचे चलें तो उस जोन को हम लोग बोलते हैं टेम्परेट जोन, यानी शीतोष्ण कटिबंधीय जोन, ठीक है। तो आप लोगों को थोड़ा सा ना बेसिक नॉलेज जो है वो मैप से ईजी समझ में आ जाएगा, और बाकी जो हम लोग ग्रासलैंड्स पढ़ेंगे ना वो भी हम लोग मैप से भी पढ़ेंगे, ठीक है, याद होता चलेगा और ट्रिक भी मैं बताती चलूँगी। सबसे पहला देखो क्या है, पियरी। पियरी जो है वो नॉर्थ अमेरिका यानी उत्तरी अमेरिका जो है वो उसमें है और कॉन्टिनेंट में है। इसके अलावा आप यहाँ के इसकी लोकेशन देख सकते हैं। इसका जो अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा देखो अमेरिका और मैक्सिको का जो बॉर्डर पड़ता है यहाँ पर भी थोड़े बहुत इसके घास के मैदान पाए जाते हैं, ठीक है। अगर हम इसको ट्रिक से याद करने की कोशिश करें तो भाई कैसे याद करेंगे, देखो क्वेश्चंस भी बता दूंगी लास्ट में आ, किस तरीके से इस टॉपिक से क्वेश्चन बन सकते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो पेयर से हम लोग मिलाएंगे पेयर कि हमें क्या करना है, नौ अमीर लोगों के पेयर बनाने हैं। क्या आप बना सकते हो? नहीं बना सकते ना, तो हम क्या कहेंगे, नो, हम नहीं बना सकते भाई। तो नो, क्योंकि नौ लोगों का पेयर तो बन ही नहीं सकता, या तो आठ लोगों का पेयर बन सकता है, एक रह जाएगा भाई, है ना। तो हमें क्या दिया है, टास्क मिला है भाई एक आपको कि नौ अमीर लोगों का, अमीर मतलब अमेरिका और नो से नॉर्थ हो जाएगा, ठीक है। उनका क्या बनाना है, पेयर बनाना है, तो पेयर से आपका पेयर ही हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाला क्लियर हो गया। चलिए सेकंड आपका क्या है, स्टेपी। स्टेपी देखो यूरोप और एशिया दो कॉन्टिनेंट में होता है। देखो इधर भी यहाँ पे इसका थोड़ा सा पार्ट मिलेगा और यहाँ पर भी थोड़ा सा पार्ट मिलेगा, तो बोल देते हैं यूरोशिया में है ये, ठीक है। तो कभी भी एग्जाम में आएगा ना स्टेपी तो यूरोप और एशिया दोनों में मार्क करके आना। और याद कैसे करेंगे, देखो यूरो से आप लोग क्या बनाओगे, यार, ठीक है। यार मतलब यार दोस्त जो होते हैं हमारे, उनके लिए हमें लाइफ में थोड़ा बहुत स्टेप तो लेने ही पड़ते हैं। ऐसा होता है ना कभी कभी उनको मतलब उनके साथ घूमने जाना है या उनको बचाने के लिए झूठ बोलना पड़ जाता है, कभी कुछ करना पड़ जाता है, तो यार दोस्तों के लिए काफ़ी स्टेप लेने पड़ते हैं, ठीक है। और यार दोस्तों के साथ ऐश भी बहुत आती है, मतलब मज़े भी बहुत आते हैं अगर सच्चे यार दोस्त हो, ठीक है। तो किसी के लिए ऐसे झूठ नहीं बोलना, कभी आप सोचो कि ये सिर्फ ट्रिक है, ओके।
तो यार दोस्तों के साथ ऐश बहुत आती है, लेकिन उनके लिए स्टेप लेने होते हैं लाइफ में। तो स्टेप से स्टेप ही हो जाएगा, यार से यूरोप हो जाएगा और ऐश से आपका एशिया बन जाएगा, ठीक है। तो दोनों आपको याद हो जाएंगे। आगे देखो क्या है, पार्कलैंड, जो कि साउथ अफ्रीका में है। थोड़ा सा आप ये देखते हो साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट है और यहाँ पे थोड़े से एरिया में पाए जाते हैं पार्कलैंड। अब हम लोग कैसे याद करेंगे, देखो साउथ में हमें क्या करना है, जो साउथ यानी दक्षिण में जो पार्क है ना, जैसे घूमने वगैरह जाते हैं पार्क, तो कई ऐसे पार्क होते हैं जहाँ पे फीस देनी पड़ती है, लेकिन जो साउथ के पार्क हैं वो क्या है, फ्री। फ्री मतलब अफ्रीका में फ्री आ रहा है ना, और कौन से पार्क फ्री है, साउथ के, तो साउथ अफ्रीका हो जाएगा और पार्क से पार्कलैंड हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट आता है वेल्ड, ये भी साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है और यहाँ देखो इसकी लोकेशन, ठीक है। ये पूरा साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट का मैप है और यहाँ पे है वेल्ड ग्रास लैंड। तो आप पार्क में घूमने जा रहे हो तो पार्क में घूमने जा रहे हो, इसका मतलब तो आप क्या हो, वेले हो। वेले मतलब आपके पास कोई काम ही नहीं है, तो आपने सोचा चल भाई घूमने चलते हैं, वैसे भी फ्री है। तो देखो दोनों ही एक साथ रिलेट कर देना, पार्कलैंड और कौन सा, वेल्ड, ठीक है। अगला देखो क्या है, पंपास, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। पंपास अर्जेंटीना में है, ठीक है। लोकेशन आप देखो यहाँ पे अर्जेंटीना है, ये आपका ब्राज़ील आ जाएगा ऊपर, और यहाँ पे ये जो जिसको मैंने डार्क किया हुआ है ये है पंपास ग्रासलैंड, ठीक है। तो देखो हमें क्या चाहिए, अर्जेंट, अर्जेंटीना से आप लोग क्या निकालो, अर्जेंट, ठीक है। अर्जेंट में हमें पंप चाहिए। ऐसा ना जैसे हम रास्ते में जा रहे थे, रास्ते में जा रहे थे, है ना, और हमारा क्या हुआ, साइकिल की हवा निकल गई। तो अर्जेंट पे हमें क्या चाहिए, हमें पंप चाहिए ताकि हम लोग क्या कर सकें, साइकिल में हवा भर सकें। तो पंप से क्या हो जाएगा, पंपास, और अर्जेंट से अर्जेंटीना, ठीक है। इसके बाद एक और देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, कैंपोस, जो कि ब्राज़ील में है, ठीक है। ऊपर वाला देखो, ये वाला जो लोकेशन था ये कौन से थे, ये थे पंपास, और ये कैंपास है जो इससे ऊपर ये ब्राज़ील आपका आ जाता है ना पूरा, तो ब्राज़ील में कौन से है, कंपास, ठीक है। तो देखो ब्राज़ील, ब्राज़ील से आप लोग बाजीगर बना सकते हो, ठीक है, या बाज भी बना सकते हो, ठीक है। जैसे कंपास होता है ना, कंपास की नुक अगर चुभ जाए, ऐसे ही बाज की जो नज़र होती है ना वो भी ऐसे ही होती है, ठीक है। तो ऐसे आप लोग रिलेट कर सकते हो, या फिर बाजीगरों का कैंप लगा है, ऐसे भी आप लोग बना सकते हो, ठीक है। जो भी आप लोगों को आसान लगे आप उस ट्रिक से याद करो, कोई ऐसा वो नहीं है कि यही याद करने, आप लोग अपने भी बना सकते हो। इसके बाद आता है डाउन्स, जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, बहुत इंपॉर्टेंट है डाउन्स। आपको जो ग्रीन ग्रीन ये दिख रहे हैं ये सब डाउन्स ग्रासलैंड है। तो कैसे याद करेंगे, देखो ऑस्ट्रेलिया से हम लोग निकालेंगे आस, कहते हैं ना किसी भी चीज़ की आस लगानी चाहिए, ऐसा नहीं उसकी आस का मतलब क्या होगा, एक तरीके से आप कह सकते हो होप, कि हमें कभी भी ना होप नहीं छोड़नी चाहिए। तो होप को या फिर आप कह लो आस को कभी भी डाउन मत होने दो, ठीक है। उसको हमेशा जोश में रखो बिल्कुल कि नहीं ऐसा होगा तो होगा ही, है ना। तो आज से हमारा क्या हो जाएगा, डाउन यानी डाउन्स, क्लियर। उसके बाद देखो नेक्स्ट आता है सबाना, जो कि अफ्रीका में है, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये देख सकते हो आप जो येलो येलो वाला पूरा पार्ट है ना, ये है सवाना ग्रासलैंड, और ये कहाँ पे है, अफ्रीका में है। तो हम लोग क्या कह रहे हैं भाई, हम लोग अफ्रीका वाले कह रहे हैं कि हमारे यहाँ पे सब घूमने आना, सब आना, अफ्रीका में सब आना घूमने। तो सब आना से हो जाएगा सवाना, और घूमने के लिए कहाँ पे आना, अफ्रीका, ठीक है। तो सवाना ग्रासलैंड कहाँ पे है, अफ्रीका में है। उसके बाद आता है पुस्ताज, जो कि हंगरी में है और ये यूरोप कॉन्टिनेंट में आता है, ठीक है। कभी-कभी कंट्री का नाम ना देके कॉन्टिनेंट भी पूछ लेते हैं, तो ध्यान रखिएगा। तो कैसे याद करोगे, देखो हंगरी मतलब भूखा, ठीक है। आपको क्या करना होगा, पैसे कमाने होंगे, ठीक है। यूरो में पैसे कमाने होंगे, यूरो में, यूरो मतलब करेंसी होती है ना, और करेंसी मतलब क्या हो गया, एक तरीके से पैसा हो गया। तो पैसा कमाना पड़ेगा, नहीं तो आपकी जो पुश्तें हैं ना वो क्या रह जाएंगी, भूखी रह जाएंगी। तो पुश्ते से पुश्ताज और भूखा से क्या हो जाएगा, हंगरी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इज कैंटरबरी। कैंटरबरी जो है वो न्यूजीलैंड में है। यहाँ पे इसकी लोकेशन देख सकते हैं, न्यूजीलैंड आइलैंड है या ऑस्ट्रेलिया के पास में छोटा आइलैंड पड़ता है। और कैंटरबरी को कैसे याद करेंगे, देखो न्यू से बनाओ नई, नई नई जो बेरीज है ना वो कहाँ पे ज़मीन पे गिरी हुई पड़ी मुझे तो, और बेरीज खाना तो सबको पसंद होता है, अच्छी लगती हैं सबको, तो मैंने तो एकदम चट कर दी, है ना, मज़ा आ गया। तो नई नई बेरीज, बेरीज से क्या हो जाएगा, कैंटबेरी, और वो बेरी पड़ी कहाँ पे थी, लैंड पे, मतलब ज़मीन पे, तो लैंड से क्या हो जाएगा, न्यूजीलैंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे इम्पॉर्टेंट जो ग्रासलैंड है पूरे वर्ल्ड के, वो हमने पढ़ लिए। अब मैं आपको क्वेश्चंस बताती हूँ कैसे पूछे जाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन तो देखो इंडिया से मैंने ले लिया, बुग्याल और पयार घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, ध्यान रखिएगा ये उत्तराखंड में पाए जाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखो हमारे पास क्या है, अर्जेंटीना घास के मैदान। अर्जेंटीना में कौन से घास के मैदान, तो हमने कैसे याद किया था, अर्जेंटीना से हमने निकाला था अर्जेंट। अर्जेंट में हमें क्या चाहिए था, पंप चाहिए था, क्योंकि भाई हमारी साइकिल की हवा निकल गई, तो पंप से क्या हो जाएगा, पंपास हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे हम लोग इसको याद करेंगे। देखा बहुत इजी होता है याद करना, सिर्फ एक बार अच्छे से वीडियो को कंप्लीट कर लीजिए, याद हो जाएगा।
उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में घास के मैदान को क्या बोलते हैं? तो हमने ऑस्ट्रेलिया से क्या निकाला था? आस। और हमने क्या बोला था कि आस मतलब होप को हमें कभी भी डाउन नहीं होने देना, हमें हमेशा इसको जोश के साथ रखना है। तो डाउन से क्या हो जाएगा? डाउन्स ग्रासलैंड, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पे बोला है कि सही युग्म पहचानिए, मतलब जो पेयर करेक्ट है वो पहचानना है। तो अगर हम बात करें पेयरी उत्तरी अमेरिका यानी नॉर्थ अमेरिका में था, याद करो कि हमें पेयरी से हमने क्या बनाया था? पेयर, और हमें कितने लोगों के पेयर बनाने थे? नो। तो है ना बिल्कुल सही, नो अमीर लोगों के पेयर बनाने थे, तो बिल्कुल सही है, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। बाकी भी कर लेते हैं। देखो डाउन्स अभी हमने लोगों ने पढ़ा कि ऑस्ट्रेलिया में है। सवाना तो सब आना, कहाँ आना सब? अफ्रीका कॉन्टिनेंट में घूमने आना, तो ये कहाँ पे पाए जाते हैं? अफ्रीका में। स्टेपी, स्टेपी से हम लोगों ने निकाला था स्टेप, कि यार दोस्तों के लिए स्टेप लेना पड़ता है लाइफ में, और यार दोस्तों के साथ ऐश भी बहुत होती है। तो ये कॉन्टिनेंट कहाँ कहाँ पे पड़ते हैं? यूरोप, यूरोप से हमने यार बनाया था और एशिया से ऐश बन गया था, ठीक है। तो स्टेपी आप लोगों के पाए जाते हैं यूरोप और एशिया दोनों कॉन्टिनेंट में। तो ऐसे करके आप लोगों को बहुत इजी पड़ेगा याद करना। तो देखो बिल्कुल मज़े मज़े में वीडियो यहाँ पर हमारी ख़त्म हो गई। बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी, ट्रिक आपको मज़ा आया है नहीं आया, ठीक है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं आपको मिलूंगी फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.